आज हम आपके लिए Navratro में खाए जाने वाला मीन्स व्रत वाला डोसा लेकर आए हैं, जो tasty तो है ही, लेकिन बनता भी झटपट है और साथ में जल्दी बनने वाली आलू की सब्ज़ी भी। तो hi friends, welcome back to our channel. और जिन्होंने अभी तक Like, Share, Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से करो भाई। तो चलिए <laughs> आगे बढ़ते हैं। तो डोसा बनाने के लिए हमने Samak ke chawal का आटा लिया है। अगर आपको ये आटा नहीं मिलता है तो आप Samak ke chawal को भी पीस सकते हैं। तो ये देखिए आप, Samak ke chawal ऐसे दाना दाना दिखते हैं। तो चलिए बैटर बनाने के लिए Samak ke chawal का आटा डालते हैं। ये मैंने आधा कप लिया है और साथ में इसमें एक कप पानी डालेंगे, लेकिन थोड़ा-थोड़ा करके, और मिक्स करते जाएंगे ताकि लम्स ना पड़े। तो इसमें क्लियर रेशो है, जितना आप आटा लेंगे उससे डबल पानी। तो थोड़ा-थोड़ा पानी करते करते हमने यहाँ सारा डाल दिया है और हमें ऐसे लिक्विड कंसिस्टेंसी ही चाहिए। अब इसमें नमक डालते हैं, काली मिर्च, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटी हुई या कद्दूकस की हुई adarak और ऊपर से धनिया पत्ता। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साइड पे रख देंगे पाँच दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए। तब तक हम अपनी आलू की सब्ज़ी तैयार कर लेते हैं। तो आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन में कुकिंग ऑयल लेंगे। आप देसी घी भी ले सकते हैं। तेल के गर्म होने पर उसमें जीरा डालेंगे। सीजल करने के बाद बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटी हुई adarak या ग्रेटेड adarak, और अब इसे एक दो मिनट के लिए भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। और ऊपर से देगी मिर्च डालेंगे जिससे कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। लेकिन अगर आप vrat में लाल मिर्च नहीं यूज़ करते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। बस लाल मिर्च को भी हम कुछ सेकंड्स के लिए भूनेंगे और फिर हम उबले हुए आलू डाल देंगे। और ऊपर से काली मिर्च पाउडर, और vrat का खाना है तो sendha namak डालेंगे, और आप नॉर्मल दिनों में बना रहे हैं तो नॉर्मल नमक भी डाल सकते हैं। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और देखिए हमारी झटपट आलू की सब्ज़ी भी बन गई है। और लास्ट में धनिया पत्ता डालेंगे। और अगर आपको खटास चाहिए तो इसमें ऊपर से नींबू का रस भी डाल सकते हैं। आलू की सब्ज़ी हमारी रेडी है। तो चलिए अब डोसा बनाना स्टार्ट करते हैं। तो डोसा बनाने के लिए हम एक पैन लेते हैं। तो पैन के गर्म होने पर कुकिंग ऑयल डालते हैं और टिश्यू पेपर से या किसी कपड़े से आप अच्छे से पोंछ लें। और अब अपना ये बैटर डालेंगे। बैटर को डालने से पहले आप अच्छे से मिक्स कर लें। अब बैटर को थोड़ा ऊपर से डालेंगे ताकि इसमें छानी बनती जाए, जैसा कि हम रवा डोसा के लिए करते हैं। और गैस की फ्लेम हम लो टू मीडियम रखेंगे और थोड़ा तेल डालेंगे ताकि डोसा हमारा क्रिस्पी बने। और ये देखिए हल्का हल्का ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है और ये साइड्स भी अपने आप छोड़ना शुरू कर देगा।
अगर आपको Navratro में कुछ हल्का, अच्छा, tasty और झटपट बनने वाला खाने का मन करे तो ये डोसा और आलू की सब्ज़ी परफेक्ट हैं। और ये लीजिए, हमारा क्रिस्पी डोसा रेडी है। मैं आपको एक डोसा और बना के दिखाती हूँ। उसमें हम कुकिंग ऑयल डालेंगे, तेल को हल्का गर्म करेंगे और टिश्यू पेपर से या किसी कपड़े से अच्छे से पोंछ लें और बैटर को हिलाते हुए डालेंगे ऊपर से कि हमारी छानी बन जाए। ये दोबारा बताने का एक रीज़न है कि बहुत से लोगों का दोबारा ठीक से नहीं बनता, तो दोबारा बनाने के लिए भी हमें सेम प्रोसेस करना है कि तवा भी अच्छे से गर्म होना चाहिए, वैसे ही ऊपर कुकिंग ऑयल डालना है और बैटर को हिलाते हुए ऊपर से डालना है ताकि हमारी छानी बन जाए, तो एकदम परफेक्ट डोसा बनेगा, चाहे आप दूसरी बार बनाएं या तीसरी बार। ये देखिए, दूसरा डोसा भी एकदम क्रिस्पी डोसा और आलू की सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। तो चलिए प्लेटिंग करते हैं। तो ये लीजिए, नवरात्रि स्पेशल, व्रत स्पेशल Samak ke chawal ka Dosa और आलू की सब्ज़ी। लेकिन उहुं, अभी पूरी नहीं हुई ये थाली, इसमें हरी चटनी का तड़का भी लगाना है। चटकारे भी तो पूरे लेने हैं। चटकारे लेने वाले काम तो हमने पूरे कर लिए, नवरात्रि थाली पूरी रेडी है, लेकिन हम कुछ मीठा भी हो जाए तो इसमें हम Samak ke chawal ki kheer भी परोसेंगे। खीर में ऐसा स्पेशल कुछ भी नहीं है, जैसे आप चावल की बनाते हैं उस जगह पे आप Samak ke chawal यूज़ कर लें, एकदम मस्त खीर बनती है। अगर आप व्रत में धनिया नहीं खाते हैं तो आप चटनी को स्किप भी कर सकते हैं। ये हमारे सिर्फ टेस्ट बड्स के लिए है। इसकी जगह पे आप दही भी यूज़ कर सकते हैं। थाली एकदम परफेक्ट। ये सब देख के तो मुंह में पानी आ रहा होगा, तो आप घबराइए मत, 20-25 मिनट में सब रेडी हो जाता है और हल्के का हल्का, tasty का tasty. तो देर किस बात की, जल्दी से जाएं, बनाएं और इन्जॉय करें। और जाते-जाते हमें Like, Share और Subscribe करना ना भूलें।